नमस्कार, फाइटर समाचार में आपका स्वागत है। पेश आज तीन नवंबर दोपहर तीन बजे राजस्थान की खास खबरें। हरियाणा के पलवल में एक भक्त ने लड्डू गोपाल का स्कूल में एडमिशन करवाया है। महिला भक्त ने स्कूल चेयरमैन को लड्डू गोपाल को उनके हाथों में थमाते वक्त दाखिला करवाया और फीस दी। साथ ही उसने हर महीने फीस देने की बात भी कही। रोजाना वह स्कूल शुरू होने के समय लड्डू गोपाल को घर से स्कूल छोड़ने आएगी और स्कूल की छुट्टी के दौरान लड्डू गोपाल को घर लेकर जाएगी। लड्डू गोपाल का स्कूल में दाखिला कराने की बात शहर में चर्चा का विषय बनी हुई है। दीपावली के पर्व पर भुलवाना गांव निवासी रामरती अपने हाथों में अपने लड्डू गोपाल को लेकर गांव में स्थित ब्रिजरज स्कूल में पहुंच गई। वहां पहुंचकर रामरती ने स्कूल के चेयरमैन मुकेश कुमार से कहा कि मुझे स्कूल में अपने लड्डू गोपाल का दाखिला करना है। चेयरमैन मुकेश कुमार ने बताया कि महिला रामरती के निवेदन पर लड्डू गोपाल का एडमिशन कर लिया गया है। राजस्थान में दीपावली के बाद अब तापमान में गिरावट शुरू हो गई है। सीकर, जोधपुर, हनुमानगढ़, जयपुर में रात का मिनिमम तापमान दो से तीन डिग्री सेल्सियस तक गिर गया है। इससे सर्दी बढ़नी शुरू हो गई। दिन में भी तापमान एक से दो डिग्री सेल्सियस तक नीचे आ गया है। मौसम विज्ञान केंद्र जयपुर ने राजस्थान में अगले चार पाँच दिन मौसम पूरी तरह शुष्क रहने और आसमान साफ रहने की संभावना जताई है। दिन का सर्वाधिक तापमान बाड़मेर में दर्ज हुआ। जैसलमेर, जालोर, डूंगरपुर, जोधपुर, फलौदी, कोटा और बारां में तापमान सैंतीस डिग्री सेल्सियस पर पहुंच गया। राजस्थान में कल सभी शहरों में आसमान साफ रहा और तेज धूप रही। मौसम विशेषज्ञों के मुताबिक उत्तर भारत में मौसम साफ होने और उत्तर पश्चिमी हवा चलने से राजस्थान समेत उत्तर भारत के राज्यों में तापमान गिरना शुरू हो गया है। बाड़मेर जिले में त्योहार के दिन बाइक सवार दो दोस्तों की मौत हो गई। उनमें एक की पत्नी आठ महीने की गर्भवती है। उसे जब पति के एक्सीडेंट की सूचना मिली तो घर में कोहराम मच गया। हादसा सदर थाना इलाके के सनावड़ा गांव के पास नेशनल हाईवे अड़सठ पर हुआ। एस आई हनुमान राम ने बताया कि डूंगरों का तला निवासी तीस वर्षीय राजू सिंह और मेठड़ा गांव निवासी उसका दोस्त चौबीस वर्षीय जुगत सिंह एक ही बाइक पर बाड़मेर जा रहे थे। नेशनल हाईवे अड़सठ पर पीछे से आ रही तेज रफ्तार बोलेरो कैंपर कार ने सनावड़ा गांव के पास बाइक को टक्कर मार दी। हादसे के बाद बोलेरो ड्राइवर कार को छोड़कर भाग गया। दोनों को प्राइवेट वाहनों से हॉस्पिटल पहुंचाया गया या नवल सिंह को डॉक्टर ने मृत घोषित कर दिया। राजू सिंह ने जोधपुर जाते समय रास्ते में दम तोड़ दिया। नवल सिंह की अभी शादी नहीं हुई थी।
हरियाणा के सोनीपत में पांच बहनों के इकलौते भाई की सड़क हादसे में मौत हो गई। पुरखास बस स्टैंड पर रहने वाले होराम ने बताया कि वह मूल रूप से कासमपुर जिला संभल उत्तर प्रदेश का रहने वाला है। उसके पास पांच बेटी और एक बेटा था। उसके इकलौते बेटे नत्थू उर्फ विजेंद्र की उम्र सत्ताईस साल थी। वह अपने घर से बाइक लेकर निकला था। उसने परिजनों को बताया था कि वह कुछ सामान लेने के लिए गांव कैलाना जा रहा है। इसके बाद वह काफी समय तक नहीं लौटा। ज्यादा देर होने के बाद उन्होंने बेटे के मोबाइल पर फोन किया। हौराम ने बताया कि उसके बेटे का फोन किसी राहगीर ने उठाया और बताया कि इसका एक्सीडेंट हो गया है। इसके बाद वे मौके पर पहुंचे और उसे गंभीर हालत में अस्पताल ले जाया गया, जहां डॉक्टरों ने मृत घोषित कर दिया। पुलिस ने उसके पिता हौराम के बयान पर अज्ञात वाहन के ड्राइवर पर केस दर्ज किया है। कांग्रेस सरकार में बने जिलों के रिव्यू के लिए बनी मंत्रियों की कमेटी ने काम लगभग पूरा कर लिया है। उपचुनाव के बाद कमेटी सरकार को रिपोर्ट सौंपेगी। सरकार नवंबर में गहलोत राज के छोटे जिलों को खत्म करने या बरकरार रखने पर फैसला करेगी। कमेटी का मानना है कि मापदंडों को पूरा नहीं करने वाले जिलों को मर्ज कर देना चाहिए। रिव्यू कमेटी गहलोत राज के छोटे जिलों को खत्म करने की सिफारिश करेगी। रिव्यू कमेटी में शामिल कई मंत्रियों ने इस तरह के संकेत दिए हैं। पूर्व आई ए एस ललित के पंवार कमेटी की रिपोर्ट के आधार पर मंत्रियों ने हर जिले पर अपनी राय दी है। जो जिले मापदंड पूरे कर रहे हैं, जहां जनसंख्या और क्षेत्रफल ज्यादा है, लोगों की सुविधा के लिए जिला बनना जरूरी है, उन जिलों को बरकरार रखने की सिफारिश होगी। गहलोत राज के दौरान बनाए गए छोटे जिलों में दूदू, सांचोर, गंगापुर सिटी, शाहपुरा और केकड़ी को लेकर सवाल उठे थे। इन जिलों के इलाके बहुत छोटे हैं। पंजाब में आने वाले दिनों में तीन दिन लगातार छुट्टियां रहेंगी। मिली जानकारी के अनुसार पंद्रह, सोलह और सत्रह नवंबर को छुट्टी रहेगी। पंजाब सरकार द्वारा जारी की गई वार्षिक लिस्ट में इस बारे में जानकारी साझा की गई। तीनों दिन सरकारी प्राइवेट स्कूल और कॉलेज, सरकारी ऑफिस और संस्थान बंद रहेंगे। पंजाब सरकार द्वारा घोषित छुट्टियों की सूची में पंद्रह नवंबर को श्री गुरु नानक देव जी के गुरपुरब, सोलह नवंबर दिन शनिवार को शहीद करतार सिंह सराभा का शहीदी दिवस और आखिरी में सत्रह नवंबर को रविवार रहेगा। ऐसे में लगातार दिनों में छुट्टियां रहेंगी। दोनों दिन छुट्टी को लेकर जल्द सरकार अलग से एक और नोटिफिकेशन जारी करेगा। चूरू में जानलेवा हमला कर ए बी वी पी कार्यकर्ता की हत्या का मामला सामने आया है। जानकारी के अनुसार डाबला रोड पर देर रात हुए झगड़े में युवक की मौत हो गई। युवक पर थार में आए युवकों ने हमला कर दिया था। घटना में वार्ड नंबर चालीस निवासी पच्चीस वर्षीय नरेंद्र उर्फ किशन प्रजापत की मौत हो गई। पुलिस ने शव चिकित्सालय की मोर्चरी में रखवाया है। मृतक नरेंद्र वार्ड चालीस में किराना की दुकान चलाता था। फिलहाल सदर थाना पुलिस मामले की गहनता से जांच में जुट गई है।
फलौदी जिले के बाप थाना क्षेत्र में हथियार दिखाकर एक व्यक्ति के साथ मारपीट करने और रुपए लूटने का मामला सामने आया है। पैसे देने से मना करने पर युवक के साथ मारपीट भी की गई। फिलहाल पुलिस मामला दर्ज कर हमलावरों की तलाश में जुटी हुई है। पप्पूराम मेघवाल निवासी मंडला कला ने बताया कि वह खेती का काम करते हैं। उसके पास एक अनजान नंबर से फोन आया। उसने बताया कि खेत में लगी पाइपलाइन खुल गई है, वह जैमला की तरफ जा रहा था। तब रास्ते में बंदूक दिखाकर रुपए मांगे, नहीं देने पर मारकर खेत में मिट्टी में दबा देने की धमकी दी। इतना ही नहीं, आरोपियों ने उसके और उसके बच्चे के साथ भी मारपीट की। मारपीट करने वाले दस से ज्यादा लोग थे, जिनमें मोतीराम, नत्थाराम भील भी शामिल थे। फिलहाल पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। उदयपुर जिले की सलूम्बर थाना पुलिस ने रात के समय सोने मकानों में चोरी कर सोना चांदी के जेवरात चुराने वाले गैंग का खुलासा करते हुए पांच आरोपियों तेईस वर्षीय केशुलाल उर्फ केशिया मीणा निवासी जलावत सलूम्बर, चौबीस वर्षीय भैरा उर्फ नाना मीणा निवासी राठौड़ों का गुड़ा गींगला, इक्कीस वर्षीय सोहन उर्फ सोमिया निवासी जैलावत सलूम्बर, इक्कीस वर्षीय भैरा मीणा निवासी जलावत सलूम्बर और अट्ठाईस वर्षीय रमेश मीणा निवासी जलावत सलूम्बर को गिरफ्तार किया, जिनसे आठ वारदातों का खुलासा हुआ है। थानाधिकारी मनीष खोईवाल ने बताया, गिरफ्तार पांचों आरोपी शातिर और बदमाश प्रवृत्ति के हैं, जिनके खिलाफ विभिन्न थानों में चोरी, लूट, नकबजनी के प्रकरण दर्ज हैं। आरोपी घटना को अंजाम देने से पहले घटनास्थल से चार पाँच किलोमीटर दूर ही अपने वाहन खड़ा कर चोरी करने जाते हैं, ताकि वाहन की आवाज न हो। जिस समय चोरी करते उस समय अपने मोबाइल साथ नहीं रखते हैं। डूंगरपुर जिले के धम्बोला थाना पुलिस ने मांडली चेक पोस्ट पर तलाशी के दौरान दो टेम्पो से पाँच लाख अस्सी हजार रुपये बरामद किए हैं। कैश परिवहन के कोई डॉक्यूमेंट नहीं मिले। थाना अधिकारी मोहम्मद रिजवान ने बताया कि मांडली चेक पोस्ट पर नाकाबंदी कर गाड़ियों की जांच की गई। इस दौरान एक लोडिंग टेम्पो को रुकवाया। तलाशी के दौरान टेम्पो में एक काली थैली मिली, जिसमें रुपए भरे हुए थे। ड्राइवर इरफान इपरौलिया खांची निवासी सिमलवाड़ा कोई जवाब नहीं दे पाया। कैश ले जाने के कोई डॉक्यूमेंट्स भी नहीं मिले, जिस पर पुलिस ने कैश जब्त कर गिनती की। इसमें तीन लाख पिचासी हजार रुपये का कैश बरामद किया। पुलिस ने एक और लोडिंग टेम्पो को रुकवाकर टेम्पो में काली पॉलीथीन की थैली में एक लाख पचानवे हजार रुपये का कैश बरामद किया। ड्राइवर इब्राहिम इपरोलिया निवासी सिमलवाड़ा के पास कैश परिवहन के कागजात नहीं मिले। पुलिस मामले की कार्रवाई कर रही है।